हील स्टेशन पंच मड़ी से लगबग 10 किलोमिटर पूर ग्राम पगारा में जंगल में आग लगी हुई है जो की प्रत्यक दर्शियों के अनुसार सोमबार सुबह की बताई जा रही है यह वीडियो सोशल मीडिया पर काफी वायरल हो रहा है जिसमें ददक्ती हुई आग प्राप जानकारी के अनुसार आज दिनान तक किसी भी संबंधित अधिकारी द्वरा आग पर किसी प्रकारगा कोई बयान सामने नहीं आया है पिपरिया विदान सभागी तहसिल बनखेडी के अंतरगरत आने वाले ग्राम देवरी में सरकारी योजना के अंतरगरत काम नहीं होने से नाराज किसान पिपरिया एसडियम कारेलाई पहुँचे जहां उन्होंने अनुविभागिये अधिकारी नितिन टाले के नाम एक नहीं पैस ऐता रखाँ आप चाहती हों परिषान पैस्दि कहां से आप लों पर पंचाय यह जिलाक मंखेडी जिला असंगाबर एक ृवजना कीपंजां वेले ढम नहीं हैं और पीड़ोगिसें संधाय आप करेदय वहले की तो नाली को विदिपूरवा काम नहीं बहुताए तो आपने सिकाएट की थी इसकी पहले तो किया बोलते है वो बोलते हैं हो जाए सब उजाएगा सच्छिप से बोलेते हैं उपकी साथ महीना पहले टिब्यल फजाज जाले हुआ इनामे लेकन अभी उसका वोट नवान नहीं हु किस प्रविद्ट पंचैत के कारियों अन्यमित्ता है रोड निर्मार नाली निर्मार निर्मार आवास योजना इन में इन में अनिमित ताइं है अच्छा इससे पहले आपने कभी किसी जिम्मेदारों को अवगत करा है विसे से कहीं और सिकायत की है क्या सर मैंने एक सुथक्यासी पर सिकायत की थी पिछली साथ तारीक को कोई निराकरन ने जिसके बाद आप यहाँ है जी क्या चाहते हैं हम सर निशपक्स जाच चाहते हैं सर पंच दोरा किये गए खारियों की निशपक्स जाच चाहते हैं श्रीवपूरी मध्यप्रदेश शाषन ने लोगों की समस्या हल करने के लिए प्रतियक मंगलवार को जन सुनवाई जैसे कारेक्रम आयुजित किये हैं जिसमें जीला प्रशाषन आम लोगों की समस्याओं को सुनकर उसका निराकर्ण करते हैं मगर निराकर्ण के दोरान अगर अधिकारी को आवेदक के उपर गुस्सा आ जाए तो अगर लोगों के बीच में खाड़े हो ना पीप्रका के चिलाने की आफ शक्ता नहीं है जिला कर जाए तो लिखे जवाब चेहे तुमको आपका मारा लिखे रहे हैं तुमी को गुसा आती है अन्द करो जी इस लो इस लो इस तो गोड़ो ना चाहिए सेबडा SDPO दीपक नायक ने हत्या का किया खुलासा दीपक नायक ने बताया मृतक के परिवार जन एहुम आस पास की जानकारी के अनुसार पता चला कि सूचना करता सतिच बातम की पत्नी और दीपक बातम के बीच अवे संबनों के चलते सूचना करता सतीज बातम ने दीपक बातम की गोली मार कर हत्या कर दी आरोपी की गिरफतारी पर कड़ाई से उस्ताज करने पर आरोपी ने अपना जूर्म करना स्विकार किया आरोपी के कबजे से देशी कटा भी जब्द कर लिया गया जिससे आरोपी ने हत्या की थी मृतक दीपक बात्म का मोबाइल भी आरोपी के कबजे से बरामत कर लिया है। मृतक था दीपक बात्म और सुचना करता सती शिया आपस में चाचा भतीजे थे तो मृतक के परिवाज उन्होंने की संधे विक्त किया था कि इंसे सती से पुंश्टाच करे जाए तो तो जिसना कब इसमें हिक पतमली से पुंश्टाच करी तो नए कथे सामलिया इसमें से आरोपी की पतनी की संक्रिशत्रकार के वाज संबंदों का कनेक्शन सामलिया और आरोपी से जब अच्छे से पुंश्टाच करेगी तो उसके द्वारत ने जुरू को सुझदार किया गिया और उसमें घटनाविप्रत कट्टा 315 बुरुका हो और एक मुबाइल जटकर कि इस अतीश बातन नहीं इन संबंदों के चलते जो है अपने बतीजे दीपक का अंगर पायरांग से मढ़ दोपी है कि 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 सांडिया रोड इस्तित कि प्रभारी नन्दा महात्रे संगटन के प्रदेश अध्यक्षेमंत ताले प्रदेश अचिव मोहन विश्णोई विशेश रूक्त से शामिल हुए पुरे देशने जहर गोले के काम कर रहे हैं। पीपरिया अवच मड़ी रोड पर अस्पताल परिशत के बाजू पानी पी रहे किसान का पेशो बरा बेग अग्या चोर ने चोरी कर चंपत हो गया मामले की जानकारी लगते ही पुलीस प्रसाशन में हडकम मज गया स्टेशन रोड थाना पुलीस के अनुसार जगदिश पिता भाई गुजर निवासी गोगरी ने थाने पहुच का शिकायत दर्ज कर आई मेरा खाता था तो मैं वहां गेट के वहां रुखा प्रास लगी मिश्कों भाईजान गेरिज को वहां पर चिल्ड बाटल रखी हो तो मैंने वहां गाड़ी खड़ी करके बाजू में पानी पीने के लिए बतर रही हूं इत्ते में आया आदमी तो बुसन स्थेला निकाल कर कर दूसरा बाट पर बैट का निकाल रहा हूं किस और भागे हैं पर्चमणी रूट का जान पर चान के आप पे के नहीं है जान पर चान को ते जहकायात विनकी जोरे चलियाते ले अब बंद लिए